तो दोस्तों स्वागत है आपका Legal Lawpedia में और मैं एडवोकेट जया ठाकुर आज आपको बताने वाली हूँ सीनियर सिटीज़न के कानूनी अधिकार। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं ये लोग बहुत बुजुर्ग होते हैं और इनमें ज्ञान की भी कमी होती है। तो आज मैं इन लोगों के लिए सभी राइट्स बताने वाली हूँ जो गवर्नमेंट या फिर जो हमारा कानून इनको देता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट की, जो है govt pension. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं जो भी बुजुर्ग व्यक्ति हैं, जैसे 60 प्लस या 70 प्लस हैं, उनको गवर्नमेंट की तरफ से हर महीने कुछ पेंशन के रूप में अमाउंट मिलता है, जिससे कि वे अपना थोड़ा बहुत मतलब गुजारा कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, लेकिन जो 70 प्लस बुजुर्ग व्यक्ति होता है उनको सबसे ज़्यादा छूट मिलती है। 60 प्लस व्यक्ति को एक रुपये मिल रहा है तो उस 70 प्लस व्यक्ति को एक रुपये दस पैसे एक्स्ट्रा मिलेगा, क्योंकि देखिए 70 प्लस व्यक्ति है वो उससे भी ज़्यादा बुजुर्ग है और हो सकता है कि उसको कई बीमारियां भी झेलनी पड़ी हो, तो इसीलिए गवर्नमेंट उसको ज़्यादा पैसा बढ़ाकर देती है। लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि अगर मान लीजिए आप कहीं से रिटायर्ड हैं, किसी जॉब से रिटायर्ड है और हर महीने वहाँ से अमाउंट जनरेट हो रहा है आपके लिए, तो आप इस फैसिलिटीज़ का उपयोग नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप कोई और काम करते हैं, जैसे आपकी कोई दुकान है, चाय की दुकान है या कोई भी आप छोटा-मोटा काम करते हैं, वहाँ से आपकी इनकम जनरेट हो रही है और वह इनकम 2 लाख रुपए से ज़्यादा है, तो भी आप इस सुविधा का उपयोग, उपयोग नहीं कर सकते। तो दोस्तों अब बात कर लेंगे हमारे सेकंड पॉइंट की। तो हमारा सेकंड पॉइंट है टैक्स। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, जो हमारे सीनियर सिटीज़न होते हैं उनको टैक्स में भी बहुत बड़ी छूट मिलती है। पहले ये छूट 35,000 थी, फिर ये हो गई 50,000, अब ये 1 लाख के आसपास पहुंच गई है। तो इतना अमाउंट इनको छूट में टैक्स भरने पर मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे अपने थर्ड पॉइंट की। थर्ड पॉइंट है हमारा बैंक एफडी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, हर व्यक्ति अपने जीवन यापन के लिए कोई ना कोई प्रीमियम लेके ही रहता है। लेकिन अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति या कोई सीनियर सिटीजन बैंक के पास, प्राइवेट बैंक के पास कोई एफडी कराने जाता है तो उसको प्रीमियम भी ज़्यादा भरना पड़ता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वो बुजुर्ग है, उसको बीमारियां भी हो सकती है, उसका खर्चा भी थोड़ा अलग होता है, है ना। तो इसीलिए बैंक वाले उनसे ज़्यादा प्रीमियम लेते हैं। लेकिन गवर्नमेंट ये कहती है कि अगर कोई 60 प्लस या 70 प्लस व्यक्ति हमारे पास आएगा सरकारी बैंक में एफडी कराने, तो उसको सबसे ज़्यादा छूट दी जाएगी। जैसे सिक्सटी पर, अ, 60 प्लस कोई व्यक्ति है, मान लीजिए कोई 60 प्लस सीनियर सिटीज़न है, तो उसको 60% छूट मिलती है। लेकिन अगर कहीं पर सेवेंटी परसेंट, 70 प्लस व्यक्ति है, वो प्रीमियम एफडी कराने गया है अपना सरकारी बैंक में, तो उसको सबसे ज़्यादा छूट दी जाती है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है दोस्तों हमारा रेल या बस में छूट। देखिए जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, 60 प्लस सीनियर सिटीजन या 70 प्लस सीनियर सिटीजन जो होते हैं उनको रेल में भी बहुत ज़्यादा छूट मिलती है टिकट कराने पर। ये ऑल ओवर इंडिया में हर स्टेट पर उनको छूट दी जाती है। लेकिन इसके बाद भी अगर आप अपने लोकल एरिया में जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आप बस का पास बनवा के भी जा सकते हैं। और बस का पास आपका बिल्कुल नॉर्मल अमाउंट, मतलब बिल्कुल ही कम से कम पैसों में बन जाता है। उसके लिए आपसे किसी भी तरीके का टैक्स नहीं लिया जाता, ना ही आपसे एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने के लिए बोला जाता है। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है हमारा दोस्तों, जैसे कि पुलिस सेफ्टी। अगर आप जैसे मान लेते हैं, हम कभी-कभी आपने देखा होगा कि किसी किसी फैमिली में सिर्फ हस्बैंड वाइफ होते हैं, काफ़ी बुजुर्ग होते हैं, उनके बेटे या तो अब्रॉड में चले जाते हैं या फिर शादी कर लेते हैं, है ना। तो अगर ऐसी कंडीशन में आप अपने घर में अकेले रहते हैं अपनी वाइफ के साथ या बिना वाइफ के साथ, और आप सीनियर सिटीज़न की कैटेगरी में आते हैं, तो आप अपने नियर बाय पुलिस स्टेशन से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और उनको बोल सकते हैं कि मैं ऐसे ऐसे अकेले रहता हूँ और मुझे पुलिस सेफ्टी की ज़रूरत है। क्योंकि दोस्तों देखो, आप लोग सीनियर सिटीज़न में आते हो और अगर कल को कोई चोर वोर आ गया तो आपकी जान को भी खतरा हो सकता है। तो इस कंडीशन में पुलिस क्या करेगी, आपकी जो भी एप्लीकेशन होगी, जो भी शिकायत होगी, उसको दर्ज कर लेगी और हर हफ्ते कोई ना कोई कांस्टेबल हर दूसरे दिन आके आपसे पूछता रहेगा कि आप ठीक हैं या नहीं हैं, आपको किसी चीज़ से दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, या फिर आपकी ऐसी कोई ज़रूरत तो नहीं है जो नहीं पूरी हो रही। ये तो रही कांस्टेबल की बात। लेकिन हर महीने एक एसआई की ड्यूटी भी लगती है, तो हर महीने एक बार एसआई आपके घर पर आके खुद आपसे पूछेगा कि सर आप ठीक से रह रहे हैं या नहीं रह रहे हैं, या फिर ये पुलिस वाले आपका ठीक से ध्यान रखते हैं या नहीं रखते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप पुलिस सेफ्टी की भी डिमांड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने सिक्स पॉइंट की। तो दोस्तों आपके पास आर्टिकल 226 का भी राइट है। आर्टिकल 226 ये कहता है कि अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति है और वो सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आता है और उसके ऊपर कोई केस चल रहा है, तो वो अपने स्टेट के हाई कोर्ट में रिट पिटीशन डालकर उस केस को जल्द से जल्द ख़त्म करवाने की मांग कर सकता है। क्योंकि दोस्तों वो बुजुर्ग व्यक्ति है, सीनियर सिटीजन है, इसलिए वो ज़्यादा चहल पहल नहीं कर सकता, ना ही उससे ज़्यादा आया जाया जाएगा। तो इसीलिए अगर वो रिट पिटीशन लगा देगा तो उसके केस को जल्द से जल्द ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी और जल्द से जल्द उसके केस की सुनवाई की जाएगी। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की, जो है हमारा मेंटेनेंस एंड वेलफेयर एसोसिएशन। तो दोस्तों सीनियर सिटीज़न के लिए एक अलग से एक्ट भी बनाया गया है, जिसे senior citizen act 2007 का कहते हैं। इसमें भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड कराई जाती है, जैसे कि आपका रेजिडेंट राइट हो गया और आपका जी ये भरण पोषण मेंटेनेंस का राइट हो गया। अगर आप किसी भी तरीके का मेंटेनेंस चाहते हैं तो आप अपने जिला के कलेक्टर या फिर एसडीएम के पास एप्लीकेशन लगा सकते हैं, वो इस एप्लीकेशन को जल्द से जल्द अलाउ करके आपका मेंटेनेंस भी बनवा सकता है। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा हेल्थ। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आप कोई एफडी कराते हो तो उसमें प्रीमियम आपको ज़्यादा देना पड़ता है, लेकिन अब मोदी सरकार ने आप लोगों को पाँच लाख तक का तोहफा दे दिया है। तो अगर आप किसी भी तरीके का, किसी भी तरीके से आयुष्मान कार्ड बनवा लेते हैं तो आपका पाँच लाख तक का इलाज सरकारी अस्पतालों में बिल्कुल मुफ्त में कराया जाएगा।
इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि हमारा अदर फैसिलिटीज़। देखिए अदर फैसिलिटीज़ में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि अगर आप किसी किसी भी सरकारी दफ्तर में जाते हैं तो वहाँ पर सीनियर सिटीज़न की एक अलग से लाइन बनाई जाती है, आपको आम आदमी की लाइन में धक्के खाने नहीं पड़ते। और मान लीजिए अगर आपने किसी भी सरकारी दफ्तर में कोई भी शिकायत दर्ज कराई है तो आपको फर्स्ट प्रेजेंस दिया जाता है, आपकी शिकायत को सबसे पहले सुना जाता है और उसको जल्द से जल्द शॉर्ट आउट भी कराया जाता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की, जो है हमारा old age होम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, कई बार लोग अपने पेरेंट्स को बाहर निकाल देते हैं, अपने घर में नहीं रखना चाहते, तो उसके लिए old age होम भी बनाया गया है। ये सरकार भी चलाती है, कुछ एजेंसी भी चला रही है, ठीक है, और कई एनजीओ ने भी अपना ये old age होम ओपन कर रखा है। आप इसमें सुबह जाके शाम को अपने घर वापस भी आ सकते हैं, वहाँ पर खाना वगैरह आप बिल्कुल मुफ्त में भी खा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है तो आप वहाँ पर भी अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। ये बिल्कुल सुविधा मुफ्त में होती है, आपसे किसी भी तरीके का कोई भी रुपया नहीं लिया जाता। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। जब तक Legal Lawpedia को फॉलो करो और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। Thank you.